Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK study info. I hope you are all doing well. एक बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। MTS class fourth recruitment notification out की गई है। टेंथ ट्वेल्थ पास ये वैकेंसीज रहने वाली हैं। 8000 प्लस पोस्टें आउट किए गए हैं। जे एंड के स्टूडेंट्स के लिए भी एक गुड न्यूज़ निकल कर आ चुकी है। एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, कैसे आपको अप्लाई करना है, सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आ चुके हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखना ताकि आपको इसी तरह के अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो। यह है एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन, यहाँ पर आप देख सकते हो वैकेंसीज, mts की वैकेंसीज हैं 4887, हवालदार की वैकेंसीज हैं 3439। इसी तरह यहाँ पर बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ पर देख सकते हो। आपके जो एप्लीकेशन फार्म है वो कल से स्टार्ट हो चुके हैं 27 जून 2024 और 31 जुलाई 2024 लास्ट डेट रहने वाला है। बाकी इंपॉर्टेंट डेट्स आप यहाँ पर देख सकते हो। आपका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहने वाला है वो अक्टूबर नवंबर 2024 में रहने वाला है। इन दो महीने में किसी भी डेट पे आपका एग्जाम रहने वाला है। एज क्या रहने वाली है इन पोस्टों के लिए? मिनिमम आपकी एज रहने वाली है 18 और मैक्सिमम 25 इयर्स, ये आप यहाँ पर देख सकते हो, साफ-साफ मेंशन किया गया है। और साथ में एज रिलैक्सेशन भी रहने वाली है category wise, S C S T के लिए 5 इयर्स, ओ बी सी के लिए 3 इयर्स, पी डब्ल्यू बी डी के लिए 10 इयर्स। इसी तरह आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 साल की एज रिलैक्सेशन मिलने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। अगर आपने 10th पास किया है, यहाँ पर आप देख सकते हो मिनिमम आपकी क्वालिफिकेशन 10th पास रहने वाली है। अगर आपने 10th पास किसी भी बोर्ड से किया है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। साथ में अगर आपकी ग्रेजुएशन भी है, 12th भी है, तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम आपकी 10th पास रहने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी क्या रहने वाला है, यहाँ पर आपके लिए गुड न्यूज़ है। एप्लीकेशन फ़ी जितने भी कैंडिडेट जनरल से बिलोंग करते होंगे ओपन मेरिट से, उनके लिए हंड्रेड रुपीज़ फी रहने वाला है। बाकी जो वुमेन कैंडिडेट्स है या शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब या जिनको P W B D category है या एक्स सर्विसमैन है, उनके लिए कोई भी फी नहीं रहने वाला है। आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन आपको कहां पर अप्लाई करना है आप यहां पर देख सकते हो। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है S S C dot N I C dot in, इनकी तरफ से ये नोटिफिकेशन निकल कर आ चुकी है। अगर आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट, किसी भी यूटी से बिलोंग करते हो तो आपके लिए एक गुड अपॉर्चुनिटी निकल कर आ चुकी है। 10th पास वैकेंसीज निकल कर आ चुकी हैं, क्लास फोर्थ की वैकेंसीज रहने वाली हैं। एग्जामिनेशन सेंटर की बात करेंगे, एग्जामिनेशन सेंटर आपको अपने ही स्टेट, अपने ही यूटी में मिलने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर हम ज़्यादातर बात करेंगे यहाँ पर श्रीनगर या जम्मू की, तो जम्मू वालों के लिए जम्मू और सांबा में रहने वाला है। और इसी तरह श्रीनगर में इसी तरह कश्मीर डिवीजन को श्रीनगर में रहने वाला है, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। जम्मू डिवीजन को जम्मू और सांबा में, इसी तरह श्रीनगर में रहने वाला है, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। एग्जामिनेशन स्कीम की बात करेंगे, इसके लिए आपका O M R based written exam रहने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। साथ में जो हवालदार पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी रहने वाला है, ये आप इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन में देख सकते हो। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हो सेक्शन वन और सेक्शन टू, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कितने मार्क्स रहने वाले हैं। और साथ में इसी नोटिफिकेशन में आपको सिलेबस भी दिया गया है, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के लिए सिलेबस, ये सिलेबस आप डाउनलोड कर सकते हो। इसी तरह फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट क्या रहने वाला है, अगर आप हवालदार पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हो, मेल के लिए 1600 मीटर्स 15 मिनट्स में आपको ये कंप्लीट करनी है वॉकिंग, और फीमेल के लिए 1 किलोमीटर इन 20 मिनट्स, ये आपको वॉकिंग टेस्ट रहने वाला है। इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, आपकी हाइट क्या रहने वाली है, चेस्ट क्या रहने वाली है, मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी। साथ में आपको यहाँ पर बता दूं, प्रेफरेंस मस्ट है इन पोस्टों के लिए, आपको प्रेफरेंस देनी है किस स्टेट या किस यूटी को आप सबसे पहले प्रेफरेंस देना चाहते हो तो उसको आपने पहला रखना है, बाकी को जो आप चाहते हो उनको बाद में रख सकते हो। प्रेफरेंस इनके लिए मस्ट है, जैसे कि आपने क्लास फोर्थ पोस्टों के लिए जो JKSSB के क्लास फोर्थ पोस्ट थे डिस्ट्रिक्ट वाइज प्रेफरेंस दी थी, इसी तरह यहाँ पर स्टेट और यूटी वाइज प्रेफरेंस रहने वाली है। रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है आप यहाँ पर देख सकते हो, one time registration, personal details, password creation, additional details और डिक्लेरेशन, ये आपको सब कुछ फिलअप करना है, मेंशन किया गया है ऑप्शनल नोटिफिकेशन में। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन में सारी डिटेल्स दी गई हैं। आप इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हो या इनकी ऑप्शनल वेबसाइट पर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से जाके आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो और इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। बाकी डिटेल्स पोस्टों की क्या डिटेल्स रहने वाली हैं वो भी इसी ऑप्शनल नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपकी जो भी स्टेट है या जो भी यूटी है उसका कोड भी दिया गया है, रीजन कौन सा है उसका कोड भी दिया गया है, सब कुछ मेंशन किया गया है किस रीजन के लिए कौन सी वैकेंसी रहने वाली है। और यहाँ पर आप लास्ट में देख सकते हो जो हवालदार की वैकेंसीज हैं उनके लिए भी यहाँ पर मेंशन किया गया है किस किस रीजन के लिए वैकेंसी रहने वाली है और आप अप्लाई कर सकते हो। यह है 8000 प्लस वैकेंसीज mts और हवालदार की वैकेंसीज, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप जम्मू एंड कश्मीर के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो या जम्मू एंड कश्मीर से बाहर भी बिलोंग करते हो तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हो। ऑल इंडिया ये वैकेंसीज रहने वाली हैं। अगर आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट या किसी भी स्टेट या किसी भी विलेज से बिलोंग करते हो तो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि स्टेट एग्जाम्स रहते हैं, सेम यहाँ पर आपका सेंट्रल एग्जाम भी रहता है, आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये थी अपडेट बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए चैनल पर बने रहे। मिलते हैं अपने इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।